ब्फॉसका दोस्तों मैं वाइब हापका वारिजोनेकड़ी में स्वागत करता हूं आज का जो वीडियों इस व्यूडियों में देखना है कि आपको एक होल का और शाफ्ट गा मतलब बुश और शाफ्ट का साइज दिया उसके विससाफ से आपको लाउंस दिया है a 50 mm diameter shaft is made to rotate in the bush यह आप जो देख रहे है यह bush है आपका और यह आपका shaft है the tolerance for shaft and bush are 0.050 मतलब यह दोनों का जो tolerance है यहां पर यह कितना है 0.050 0.050 है और determine the dimension of the shaft and the bush to give a maximum clearance of 0.075 with the whole basis system वो क्या आप होल रहे है कि whole basis system के हिसाब से कितना clearance होना चाहिए maximum 0.075 मतलब whole basis system मतलब आपका यह जो size है low limit वो क्या हो यह low limit आपका basic size रहेगा और यह जोनों के बीच में कितना clearance रहना चाहिए 0.075 रहना चाहिए आपको यह ऐसे पूरा problem का summary है अब इसको solve कैसे करना है वो देखते हैं पहले तो whole basis system हो गया मतलब whole की size fix हो गई और उसका upper limit निकालना है आपको तो answer में आपको पहले क्या करना है high limit of whole निकालना है low limit तो आपको पता चला हो low limit क्या है आपका 50 है ठीक है फिर low limit plus tolerance हर एक का tolerance कितना है 0.050 है तो बस मैंने क्या किया low limit लिखा 50 और उसमें addition के 0.050 तो आपका high limit कितना है 50.050 फिर अभी शाफ्ट का यह जो शाफ्ट है यह शाफ्ट का क्या करना है आपको high limit निकालना है शाफ्ट का तो आपका high limit निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा अभी यह आपके पास पता है आपको और यह दोनों का बीच में का clearance भी पता है आपको तो क्या करना पड़ेगा low limit of whole minus allowance कर दो तो आपका क्या आ जाएगा high limit of shaft आ जाएगा तो मैंने यहां पर कुछ इस तरह से लिखाया high limit of shaft is equal to low limit of whole low limit of whole कितना है पचास है क्योंकि आपका basic size fix है minus allowance दिया आपको 0.075 तो इतना value कितना है 49.025 सेम अभी आपके पास shaft का high limit आ गया है तो इसके क्या कर दो इसमें से tolerance माइनस कर दो आपका हर एक का tolerance कितना दिया है आपको 0.050 दिया है तो मैंने वही क्या है यहां पर low limit of sharp निकालने के लिए high limit of high limit of sharp minus tolerance किया high limit कितना आया था मेरा 49.025 माइनस tolerance किया 0.050 तो 48.975 मतलब क्या हो गया मेरा दोनों भी value मुझे भी पता चले लो high limit of fall कितना है यह है और low limit कितना है 50 है यह दोनों का ऐसा है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए थैंक्यू कर दो